ओम नमो भग्वते वासु देवा या नमह नमस्कार मित्रों आज के वेडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि मकर रासी वालों का 15 नवंबर 2020 का दिन कैसा बीतेगा अगर आप ये जानना चाहते हैं तो वेडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनने का प्रियास करें क्योंकि यह वेडियो आपके आज के दिन के लिए बहुत जियादा महत्वपुर्ण और उपयोगी है सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ आपके घर पड़िबार के बारे में दोस्तों आने वाले समय के दोरान अगर आपके जीबन में कहीं कोई पड़ेशानी कहीं कोई समस्या रहता है तो उस पड़ेशानी में आपके घर के लोगों का साथ आपके घर के लोगों का सपोर्ट आपको बहुत जियादा मिलेगा और इस कारण से आने वाले समय के दोरान आपके घर का माहौल आपके घर का वाताबरन बहुत जियादा बेहतर और शांदर होगा दोस्तों आप में से जो भी दर्सक जो भी जातक छात्र हैं विद्ध्यार्थी हैं तो आने वाले समय के दोरान आपके पढ़ाई लिखाई के छित्र में आपका समय आपका भाग आपका शात अबश्य देगा दोस्तों आने वाले समय से पहले अगर आपके प्रेम शम्बंध में कहीं कोई पढ़ेशानी कहीं कोई समस्या था तो उस पढ़ेशानी को आपको खत्म करना होगा क्योंकि आने वाले समय के दोरान इस काम को करने में आपका समय आपका भग्य आपका साथ अबश्य देगा मित्रों आप में से जो भी जातक जो भी दरसक बेपाड़ी हैं और आने वाले समय के दोरान अपने बेपाड के छित्र में आगे बढ़ना चाहते हैं तो आने वाले समय के दोरान अपने कामकाज में अपने काड़ यच्छित्र में आपको नई तकनीकों का सहारा लेना होगा क्योंकि आने वाले समय के दौरान अगर आप ऐसा करते हैं नई तकनीकों का सहारा अगर आप लेते हैं तो आपके कामकाज में आपके बेपार बेबसाई में आगे बढ़ने का मौका आपको बहुत जियादा मिलेगा मित्रों आने वाले समय के दौरान अपने समय को बहतर और सांदार बनाने के लिए आपको असनान ध्यान करने के बाद बाबा भैरब की पूजा करनी होगी अपने पूजा पाथ से आपको बाबा भैरब को खुस करना होगा आज आपके लिए भाग्य साली अंक है वन यनी की एक आज आपके लिए भाग्य साली रंग है हरा और फिरो जी तो यही था आज के दिन का रासी फल तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सब्सक्रेब कर दें इस वीडियो को आप हर जगा से यर कर दें ध हन्यवाद